Welcome to zero Se Genius Tak। आज के एक और नए स्पेशल वीडियो Quiz test में हम आपसे पूछेंगे gk gs के 50 से सवालों को, तो आप इस वीडियो Quiz test को ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा अपना भोजन स्वयं निर्मित करते हैं? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। ये सवाल हाल ही के exam में आया था। निम्न में से कौन अपना भोजन स्वयं तैयार करता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्पादक। क्वेश्चन नंबर 2, आईपीएल के 13वें संस्करण 2020 किस महाद्वीप में खेला गया? आईपीएल 2020 के 13वें संस्करण किस महाद्वीप में खेला गया? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एशिया महाद्वीप। क्वेश्चन नंबर 3, कौन व्यक्ति हाल ही में अमेरिका के 46वें राष्ट्रपति बने हैं? अमेरिका के 46वें राष्ट्रपति कौन बने हैं? answer हो जाएगा option number D, Joe Biden. Question number 4, IPL में किस टीम ने सर्वाधिक जीत हासिल की है? आईपीएल में किस टीम ने सर्वाधिक जीत हासिल की है? सही answer हो जाएगा option number B, Mumbai Indians 5 बार अब तक विजय हासिल किया है। क्वेश्चन नंबर 5, दुबई शहर में किसका मुख्यालय स्थित है? दुबई शहर में किसका मुख्यालय स्थित है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आईसीसी का। क्वेश्चन नंबर 6, भारत विभाजन के संदर्भ में 1947 में सीमा आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? भारत विभाजन के संदर्भ में 1947 में सीमा आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? answer है ऑप्शन नंबर बी, रेडक्लिफ ने। आगे सवाल है, इसलिए उस रेखा का नाम है रेडक्लिफ रेखा। प्रथम पंचवर्षीय योजना, ये सवाल हाल ही के exam में आया था। प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र पर विशेष बल दिया गया? प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र पर विशेष बल दिया गया, ऐसा सवाल था आपके exam में। तो answer है ऑप्शन नंबर ए, कृषि पर बल दिया गया था। और इसका अवधि क्या था जी? 1951 से 56 ईस्वी तक चला था प्रथम पंचवर्षीय योजना, 1951 से 56। आगे सवाल है, चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 9, बालों के ब्लीचिंग में प्रयुक्त होता है? बालों के ब्लीचिंग में प्रयुक्त होता है? सही answer हो जाएगा option number C, hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide. Question number 10, पानीपत का प्रथम युद्ध के लिए 1526 ईस्वी है, तो सेकेंड वर्ल्ड वार के लिए क्या होना चाहिए? क्वेश्चन क्लियर है। पानीपत का प्रथम युद्ध के लिए 1526 है, तो सेकेंड वर्ल्ड वार के लिए क्या होना चाहिए? सेकेंड वर्ल्ड वार सही answer होगा option number C, second world war उन्नीस सौ उनचालीस से 45 ईस्वी तक चला था, तो वहां पे आप उन्नीस सौ उनचालीस भर दीजिए, सही हो जाएगा। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पर वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, दूध का लगभग पीएच मान कितना होता है? दूध का पीएच मान लगभग कितना होता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 6.4। क्वेश्चन नंबर 12, निम्न में से कौन एक नेटवर्क नहीं है? निम्न में से कौन सा एक नेटवर्क नहीं है? सही answer हो जाएगा option number C optical fibre. Question number 13, Bengal में कर का अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसने लागू की? ये सवाल बहुत exam में आते रहते हैं और इस बार भी इस बार भी आया था। और क्वेश्चन क्या है, बंगाल में कर का अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसने लागू की? बंगाल में कर का अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसने लागू की? answer हो जाएगा option number C Lord Cornwallis ने लागू किया था। क्वेश्चन नंबर 14, ब्राजील ने world cup football championship dash बार बनी है। ब्राजील ने वर्ल्ड कप फुटबॉल चैंपियनशिप अब तक कितने बार बनी है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राजील ने वर्ल्ड कप फुटबॉल चैंपियनशिप अब तक 5 बार बनी है। क्वेश्चन नंबर 15, किस दिन 2020 में भारत ने नेशनल डॉक्टर्स डे मनाया है? किस दिन 2020 में भारत ने नेशनल डॉक्टर्स डे मनाया है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1 जुलाई को। आगे सवाल है, विश्व खाद्य कार्यक्रम को शांति का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? विश्व खाद्य कार्यक्रम को शांति का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? answer है ऑप्शन नंबर सी 2020 में। आगे सवाल है, ठगी प्रथा किसके शासनकाल में समाप्त हुई? ठगी प्रथा किसके शासनकाल में समाप्त हुई? answer होगा option number C Lord William Bentinck के शासनकाल में। आगे सवाल है, भारत में पनडुब्बी में जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? भारत में पनडुब्बी में जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? answer है option number B, doctor APJ Abdul Kalam. Question number 19, हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल की महिला अमेरिका की उपराष्ट्रपति बनी है? बहुत अच्छे सवाल हैं। हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल की महिला अमेरिका की उपराष्ट्रपति बनी है? answer हो जाएगा option number C, Kamala Harris. Question number 20, प्रतिवर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर बी, 5 नवंबर को। आगे सवाल है, श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? answer होगा ऑप्शन नंबर सी, झेलम नदी। आगे सवाल है, वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या कहलाती है? वायुमंडल की सबसे निचली परत क्या कहलाती है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्षोभ मंडल। आगे सवाल है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 2 दिसंबर को। क्वेश्चन नंबर 24, भारत के परिदृश्य में सबसे आखिर में उभरने वाला धर्म कौन सा है? भारत के परिदृश्य में सबसे आखिर में उभरने वाला धर्म कौन सा है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिख धर्म। क्वेश्चन नंबर 25, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से किस संशोधन द्वारा हटाया गया? संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से किस संशोधन द्वारा हटाया गया? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, 1946 ईस्वी में 44वें संशोधन के द्वारा हटा दिया गया। सॉरी, माफ करिएगा, 1976 ईस्वी के 44वें संविधान संशोधन करके संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से के लिस्ट से आउट कर दिया गया। ओके, 44वें संविधान संशोधन। आगे सवाल है, इंसुलिन किसके द्वारा स्रावित होता है? इंसुलिन किसके द्वारा स्रावित होता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अग्नाशय के द्वारा। आगे सवाल है, चीन की मुद्रा क्या है? चीन की मुद्रा क्या है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी युआन। चीन की मुद्रा युआन है और इसकी राजधानी बीजिंग है। क्वेश्चन नंबर 28, विश्व भारती की स्थापना किसने किया था? विश्व भारती की स्थापना किसने किया था? सही answer होगा ऑप्शन नंबर सी रविंद्रनाथ टैगोर ने। आगे सवाल है, विश्व मलेरिया दिवस हर साल कब मनाया जाता है? विश्व मलेरिया दिवस हर साल कब मनाया जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 25 अप्रैल को। आगे सवाल है, जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 24। आगे सवाल है, झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लिम्नोलॉजी। आगे सवाल है, क्यूराइल किस महासागर की ठंडी जलधारा है? क्यूराइल किस महासागर की ठंडी जलधारा है? सही answer होगा ऑप्शन नंबर डी प्रशांत महासागर। आगे सवाल है, वायुमंडलीय वायु में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन होता है? वायुमंडलीय वायु में कितना प्रतिशत ऑक्सीजन होता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 21%, 21%। आगे सवाल है, अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? अर्थशास्त्र का जनक किसे माना जाता है? सही answer हो जाएगा option number C Adam Smith को। आगे सवाल है, मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ था? मुस्लिम लीग का प्रथम सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ था? answer होगा ऑप्शन नंबर सी अमृतसर में, और इसकी स्थापना 1906 में हुआ था। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुआ था। ठीक ऐसा सवाल आपके exam में आया था, सिंपल सवाल, 1906 answer था। ओके, आगे सवाल है, हमारी सांस्कृतिक धरोहर के लेखक कौन हैं? हमारी सांस्कृतिक धरोहर के लेखक कौन हैं? answer हो जाएगा option number C doctor Shankar Dayal Sharma ji. आगे सवाल है, दक्षिण अमेरिका में घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पंपास। आगे प्रश्न है, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कृष्णा नदी। आगे सवाल है, राज्यपाल को वेतन कितना प्रदान किया जाता है? राज्यपाल को वेतन कितना प्रदान किया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर सी साढ़े तीन लाख रुपए पर मंथ। आगे सवाल है, मूल अधिकारों का संरक्षक किसे कहा जाता है? मूल अधिकारों का संरक्षक किसे कहा जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी न्यायपालिका को। आगे प्रश्न है, बंगाल का आतंक किसे कहा जाता है? बंगाल का आतंक किसे कहा जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जलकुंभी को। आगे प्रश्न है, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? अंतिम मुगल सम्राट कौन था? सही answer हो जाएगा option number D Bahadur Shah Zafar. आगे सवाल है, विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? answer है ऑप्शन नंबर ए ब्राजील। आगे प्रश्न है, धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है? धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जस्ता जिंक की कमी से। आगे प्रश्न है, सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए निकोलस और जीन लुमिये ने। आगे प्रश्न है, अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों का संगम कहाँ होता है? अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों का संगम कहाँ होता है? answer है ऑप्शन नंबर बी रुद्रप्रयाग में। आगे प्रश्न है, जनगणना किस सूची के अंतर्गत आता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। जनगणना किस सूची के अंतर्गत आता है? answer होगा ऑप्शन नंबर ए संघ सूची। आगे प्रश्न है, श्वेत फास्फोरस को सदैव किसमें रखा जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी किरोसिन में। आगे प्रश्न है, भारतीय विश्वविद्यालय की स्थापना किसके शासनकाल में हुई? भारतीय विश्वविद्यालय की स्थापना किसके शासनकाल में हुई? answer हो जाएगा option number B Lord Canning के शासनकाल में। आगे प्रश्न है, भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेस से सरकार बनी थी? भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेस से सरकार बनी थी? answer है ऑप्शन नंबर बी केरल। आगे सवाल है, शतरंज में राजा कितने कदम चलता है? ये प्रश्न पिछले 50 क्वेश्चंस वाले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे, बहुत लोगों ने गलत answer दिए थे। answer होगा ऑप्शन नंबर ए, एक कदम। आपके लिए एक सवाल है, पूरे दुनिया भर में पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? यदि आप राइट answer बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट answer. और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां जाइए, लिंक पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। वहां पे बहुत इंपॉर्टेंट Quiz डेली रात में होते हैं, उसे यदि आप रेगुलर करते हैं तो आपको और भी फायदे होंगे। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, खुश रहा करिए। जय हिंद, जय भारत।